नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel major ITI. तो दोस्तों, ITI के जिन्होंने भी अभी बैक एग्ज़ाम दिए हैं, जिनके भी बैक एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुके हैं, सभी बच्चों को बस एक ही कमेंट है कि सर हमारा रिजल्ट कब आएगा। बहुत सारे नोटिस डीजीटी की तरफ से अपडेट हुए हैं, काफ़ी सारे चैनलों पे बहुत सी बातें बताई जा रही हैं, लेकिन कंफर्मेशन अभी किसी को ये पता नहीं है कि आपका जो बैक एग्ज़ाम का रिजल्ट है दोस्तों कब आएगा। तो दोस्तों मैं आपको एक ही बार, मैंने अपनी पुरानी वीडियो में भी बताया है, आज फिर से मैं क्लियर कर देता हूँ। काफ़ी सारे बच्चे व्हाट्सएप पे भी मैसेज करते हैं, वीडियो में भी कमेंट करते हैं, तो उन व्हाट्सएप पे जितने सारे बच्चे, काफ़ी सारे बच्चों को, तकरीबन ढाई सौ प्लस बच्चों के मैसेज आए हुए हैं मेरे पास, तो सभी का रिप्लाई देना आसान नहीं है। तो दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा इस वीडियो में, इस वीडियो को ध्यान से देखिए, आपकी जो भी रिजल्ट के रिगार्डिंग जितनी भी प्रॉब्लम है दोस्तों वो सारी क्लियर हो जाएगी। अभी दोस्तों डीजीटी का एक ये नोटिस आया था जिसमें इंजीनियरिंग ड्राइंग और प्रैक्टिकल के एग्ज़ाम के उन्होंने शेड्यूल जारी किया था। इसमें जो बताया गया है इस पर काफ़ी स्टूडेंट का फोकस है, पूछ रहे हैं कि सर रिजल्ट क्या आठ मार्च को आएगा। इसमें लिखा हुआ है दोस्तों, जो रिजल्ट डिक्लेयर्ड है ए I T T नवंबर 2022 का, वो 8 मार्च को टेंटेटिवली इसमें बताया गया है कि डिक्लेयर हो सकता है। तो दोस्तों अब इसमें दो टर्म और कंडीशन आती है। अगर डीजीटी ने आपके सीबीटी एग्ज़ाम का रिजल्ट अलग डिक्लेयर किया तो वो दोस्तों आपका फरवरी के फर्स्ट वीक तक आ सकता है, क्योंकि पहले जिन बच्चों के एग्ज़ाम हुए थे सीबीटी, उनका डीजीटी ने जो रिजल्ट डिक्लेयर किया था वो 28 दिन के अंदर दोस्तों जारी कर दिया गया था। पिछली बार एक स्टूडेंट का एग्ज़ाम हुआ था 2 फरवरी को एग्ज़ाम, उसका लास्ट एग्ज़ाम था, लास्ट एग्ज़ाम के अगले दिन ही, और उनका रिजल्ट था वो दोस्तों समथिंग 27 फरवरी को सभी कैंडिडेट का डिक्लेयर हो गया था। पिछले साल जिनके एग्ज़ाम हुए थे जनवरी और फरवरी में। तो जिस दिन सीबीटी का लास्ट एग्ज़ाम होगा उसके 28 दिन बाद दोस्तों आपके रिजल्ट आने की संभावना है। अब दोस्तों जो डीजीटी की तरफ से ये नोटिस आया हुआ है, इसमें मेंशन किया गया है, तो हो सकता है इसके अंदर आपका जो इंजीनियरिंग ड्राइंग और प्रैक्टिकल के एग्जाम होंगे उनका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। अगर डीजीटी ने एक साथ रिजल्ट दिया तो दोस्तों हो सकता है तब आपका रिजल्ट मार्च में डिक्लेयर हो, लेकिन दोस्तों ये कंफर्म नहीं है कि आपका रिजल्ट 8 मार्च को आ जाएगा, ये टेंटेटिवली है। अगर शेड्यूल जारी रहा और ठीक ठाक से सभी का एग्ज़ाम कंप्लीट हो गई तो 8 मार्च को आ सकता है, वरना डेट एक्सटेंड दोस्तों हो सकती है। अब देखते हैं दोस्तों डीजीटी किस हिसाब से आपका रिजल्ट अनाउंस करेगी। अगर उन्होंने अलग अलग रिजल्ट दिया, सीबीटी एग्ज़ाम का रिजल्ट अलग दिया और इंजीनियरिंग ड्राइंग प्रैक्टिकल का अलग दिया, तो दोस्तों आपको जो सीबीटी एग्ज़ाम का रिजल्ट है वो आपको फरवरी के फर्स्ट वीक में देखने को मिल जाएगा।
इसलिए दोस्तों आप फरवरी के फर्स्ट वीक तक वेट कीजिए। अगर आपका रिजल्ट नहीं आता है तो हो सकता है आपका रिजल्ट मार्च में डिक्लेयर किया जाए। I hope दोस्तों आपका डाउट ईजिली क्लियर हो गया होगा। कुछ बच्चों का बार बार कमेंट आ रहा है कि सर इस दिन रिजल्ट आ रहा है, उस दिन आ रहा है, कोई बोल रहा है तब रिजल्ट आ रहा है, तब रिजल्ट आ रहा है। आप बिल्कुल भी भ्रमित मत होइए। आपका जो रिजल्ट है, अगर आपने सीबीटी एग्जाम दिए हैं तो आप फरवरी के फर्स्ट वीक तक वेट कीजिए, आपका फर्स्ट वीक तक रिजल्ट दोस्तों डिक्लेयर हो जाएगा। अगर 28 दिन के अंदर डीजीटी सेपरेट रिजल्ट बनाती है तो। अगर सेपरेट रिजल्ट नहीं बना दोस्तों, एक साथ सभी का रिजल्ट डीजीटी देगी तो दोस्तों 8 मार्च की ये डेट टेंटेटिवली डीजीटी के द्वारा दी हुई है। टेंटेटिवली का मतलब होता है दोस्तों संभावित, हो सकता है लेकिन निश्चित रूप से नहीं। ये शेड्यूल आगे जारी हो भी सकता है और नहीं भी, या फिर इसको भी डिक्लेयर हो सकता है। तो ये दोस्तों आज के वीडियो में मैंने आपको रिजल्ट के रिगार्डिंग जितनी भी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन थी पूरी एनालाइज करके आपको दे दी है। साथ ही जिन भी कैंडिडेट ITI पास आउट हो चुके हैं, जिन्होंने हमारे स्टडी मटेरियल से तैयारी की थी, वो 100% पास होंगे, वो अपने आगे इन फ्यूचर अप्रेंटिसशिप की तैयारी करें। अप्रेंटिसशिप मेला दोस्तों काफ़ी जगह लगाया जा रहा था, मुझको टाइम नहीं मिला वीडियो बनाने के लिए, लेकिन और भी काफ़ी सारे विभागों में अप्रेंटिसशिप आई हुई है, आपको उनकी भी इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल पर जल्द ही मिल जाएगी। तो ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, प्लीज़ गाइस अपना सपोर्ट दिखाइए। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप इन टच। जय हिंद, वंदे मातरम।